जय भीम, जय संविधान, जय भारत, नमो बुद्धाय। दोस्तों, आप देख रहे हैं Bahujan History चैनल। एक साथ दो किताब, टू इन वन, sachchi Ramayan Aur Sachchi Ramayan Ki Chabhi. लेखक पेरियार रामास्वामी नायकर, ललई सिंह यादव। पुस्तक परिचय। सन 1956 ईस्वी से पहले ramayana की समीक्षा तमिल भाषा में श्री पेरियार ई वी रामास्वामी नायकर, ग्राम मालीगाई, पोस्ट पुथुर, जिला त्रिचुरापल्ली, तमिलनाडु प्रदेश ने लिखी व छापी। दूसरा अंग्रेजी भाषा में अनुवाद दी ramayana ए टू रीडिंग नाम से राशनलिस्ट पब्लिकेशन तमिलनाडु दो ने सन 1951 ईस्वी में छापा। तीसरा हिंदी भाषा में अनुवाद sachchi Ramayan नाम से ललई सिंह यादव, अध्यक्ष, अशोक पुस्तकालय, रजिस्टर्ड, ग्राम व पोस्ट झींझक, जिला कानपुर, उत्तर प्रदेश ने दिनांक 1 अक्टूबर 1968 ईस्वी को छापा। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट गजेट दिनांक 20 दिसंबर सन 1961 की आज्ञानुसार केवल हिंदी व अंग्रेजी एडिशन यह लिखकर जब्त कर दिए गए कि इस पुस्तक से भारत के कुछ नागरिक समुदाय की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचती है। उपरोक्त आज्ञा के विरुद्ध प्रकाशक ललई सिंह यादव ने high court of judicature Allahabad में क्रिमिनल मिसलिनियस एप्लीकेशन प्रस्तुत की। माननीय जस्टिस श्री के एन श्रीवास्तव व माननीय जस्टिस श्री हरिस्वरूप अपीलांट की ओर से Banwari Lal Yadav advocate high court और रिस्पांडेट उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से गवर्नमेंट एडवोकेट तथा उनकी सहयोगी श्री पी सी चतुर्वेदी एडवोकेट व श्री आसिफ अंसारी एडवोकेट की बहस दिनांक 26, 27 व 28 अक्टूबर 1970 ईस्वी को 3 दिन लगातार सुनी। माननीय जस्टिस श्री ए के कीर्ति ने मुकदमा नंबर 412 सन 1970 ईस्वी criminal miscellaneous application under section 19 B criminal procedure code में दिनांक 19 जनवरी सन 1971 ईस्वी को बहुमत का निर्णय दिया कि 1. गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की पुस्तक sachchi Ramayan की जब्ती की आज्ञा निरस्त की जाती है। 2. जब्त शुदा पुस्तकें sachchi Ramayan अपीलांट ललई सिंह यादव को वापस की जाएं। 3. गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की ओर से अपीलांट ललई सिंह को 300 रुपये खर्चे के दिलाए जाएं। उपरोक्त मुकदमा में अपीलांट ललई सिंह यादव की ओर से जो रिजवाइंडर अर्थात प्रत्युत्तर किया गया था, पाठकों की विशेष मांग पर उसे sachchi Ramayan Ki Chabhi के नाम से छापा गया है। दिनांक 9 दिसंबर 1971, रघुराज सिंह यादव।
प्रथम संस्करण 25 मई 2013। रचना sachchi Ramayan Aur Sachchi Ramayan Ki Chabhi. रचनाकार रामास्वामी पेरियार, ललई सिंह यादव। प्रकाशक अंबेडकर प्रचार समिति, महादेव गली, मोती कटरा, आगरा। कोर्ट का आदेश। सन 1956 ईस्वी से पहले ramayana की समीक्षा तमिल भाषा में श्री पेरियर ई भी रामास्वामी नायकर, ग्राम मालीगाई, पोस्ट पुथुर, जिला त्रिचुरापल्ली, तमिलनाडु प्रदेश ने लिखी व छापी। दूसरा अंग्रेजी भाषा में अनुवाद दी ramayana ए टू रीडिंग नाम से राशनलिस्ट पब्लिकेशन तमिलनाडु दो ने सन 1951 ईस्वी में छापा। तीसरा हिंदी भाषा में अनुवाद sachchi Ramayan नाम से लली सिंह यादव, अध्यक्ष अशोक पुस्तकालय, रजिस्टर्ड, ग्राम व पोस्ट झींझक, जिला कानपुर, उत्तर प्रदेश ने दिनांक 1 अक्टूबर 1968 ईस्वी को छापा। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट गजेट दिनांक 20 दिसंबर सन 1961 की आज्ञानुसार केवल हिंदी व अंग्रेजी एडिशन यह लिखकर जब्त कर दिए गए कि इस पुस्तक से भारत के कुछ नागरिक समुदाय की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचती है। उपरोक्त आज्ञा के विरुद्ध प्रकाशक लली सिंह यादव ने हाई कोर्ट ऑफ जुडिकेचर इलाहाबाद में क्रिमिनल मिसलिनियस एप्लीकेशन प्रस्तुत की। माननीय जस्टिस श्री के एन श्रीवास्तव व माननीय जस्टिस श्री हरिस्वरूप अपीलांट की ओर से Banwari Lal Yadav advocate high court और रिस्पांडेट उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से गवर्नमेंट एडवोकेट तथा उनकी सहयोगी श्री पीसी चतुर्वेदी एडवोकेट व श्री आसिफ अंसारी एडवोकेट की बहस दिनांक 26, 27 व 28 अक्टूबर 1970 ईस्वी को 3 दिन लगातार सुनी। माननीय जस्टिस श्री ए के कीर्ति ने मुकदमा नंबर 412 सन 1970 ईस्वी criminal miscellaneous application under section 19 B criminal procedure code में दिनांक 19 जनवरी सन 1971 ईस्वी को बहुमत का निर्णय दिया कि एक गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की पुस्तक sachchi Ramayan की जब्ती की आज्ञा निरस्त की जाती है। दो जब्त शुदा पुस्तकें sachchi Ramayan अपीलांट लली सिंह यादव को वापस की जाएं। तीन गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की ओर से अपीलांट लली सिंह को 300 रुपये खर्चे के दिलाए जाएं। उपरोक्त मुकदमा में अपीलांट लली सिंह यादव की ओर से जो रिजवाइंडर अर्थात प्रत्युत्तर किया गया था, पाठकों की विशेष मांग पर उसे sachchi Ramayan की चाबी के नाम से छापा गया है। दिनांक 9 दिसंबर 1971, ललई सिंह यादव।
रामायण व महाभारत काव्यों पर श्री जवाहरलाल नेहरू के विचार। नई दिल्ली दिनांक 14 से 15 दिसंबर सन उन्नीस सौ चौपन ईस्वी के दी मेल नामक समाचार पत्र से उद्धृत। प्रधानमंत्री ने तमिलनाडु में रामायण पर हास्यपूर्ण व्यंग्यात्मक खेले जाने वाले नाटकों के विषय में बोलते हुए कहा है कि दक्षिण में ये आंदोलन न केवल भाषा बल्कि जीवन के दूसरे क्षेत्रों में भी उत्तरी भारत के लोगों के अनुचित उत्पीड़न तथा दबाव के दुष्परिणाम स्वरूप है। यह यहाँ के मनुष्यों के हृदयों में बना हुआ स्थायी भाव है जिसे गंभीरतापूर्वक समझना चाहिए और हिंदी के वे नेता जिन्होंने तमिलनाडु के लोगों तथा उनकी भाषा से घृणा की, हिंदी तथा राष्ट्र के मूल सहायक नहीं है। प्रधानमंत्री ने कहा कि यदि हम कोई गलत कदम उठाते हैं तो हमारी परेशानियां बढ़ जाएगी। स्थायी भाव से महान शक्ति होती है और जब अनुचित दबाव के भय का स्थायी भाव पैदा हो जाता है तो उसका प्रतिघात बहुत बुरा होता है। श्री नेहरू ने तमिलनाडु में रामायण पर व्यंग्यात्मक हास्यपूर्ण ढंग से खेले जाने वाले नाटक की ओर संकेत किया और कहा, हमें खोज करना चाहिए कि इन आंदोलनों की पृष्ठभूमि क्या है। रामायण पर खेले जाने वाले ये हास्यपूर्ण व्यंग्यात्मक नाटक श्रोताओं तथा दृष्टा के समक्ष इस बात के उदाहरण स्वरूप है कि उत्तरी भारत के लोगों ने दक्षिणी भारत के लोगों के न केवल आज बल्कि सहस्त्रों वर्ष पूर्व पराजित किया, सताया और यदि उन्हें अवसर मिले तो ऐसा करते रहेंगे। महाभारत की एक कथा, जो कुछ उन्होंने उड़ीसा में देखा उससे बहुत दुखी हुए। अपने भाषण को चालू रखते हुए श्री नेहरू ने कहा, दो दिन पूर्व मैं उड़ीसा में था। वहां पर मैंने एकलव्य के विषय में एक नाटक देखा। यह महाभारत की एक कथा है कि गरीब के पुत्र एकलव्य ने क्षत्रियों के धनुर्विद्या के शिक्षक गुरु द्रोणाचार्य से बाण विद्या सीखने की सहायता मांगी। गुरु द्रोणाचार्य ने उसे बाण विद्या सिखाने से इनकार कर दिया क्योंकि वह क्षत्रिय पुत्र नहीं था, किंतु एकलव्य द्रोणाचार्य की मिट्टी की प्रतिमा बनाकर और उसे गुरु सदृश समझकर बाण विद्या का अभ्यास करने लगा। यहाँ तक कि वह इस विद्या में इतना निपुण हो गया कि वह अर्जुन की अपेक्षा अधिक विख्यात हो गया। जब गुरु द्रोणाचार्य को ज्ञात हुआ कि वह मेरे शिष्य अर्जुन से भी धनुर्विद्या में श्रेष्ठ दक्ष हो गया है, तब उसने उसे बुलाया और उससे गुरु दक्षिणा मांगी क्योंकि उसने उसकी प्रतिमा से बाण विद्या सीखी थी। द्रोणाचार्य ने एकलव्य से उसके हाथ का दाहिना अंगूठा मांगा जिसे उसने उसे दे दिया। महाभारत में एकलव्य की यह कथा अति मर्मस्पर्शी है।
उन्होंने कहा कि मैंने इस घटना के विषय में कुछ विचार न किया, क्योंकि इस घटना से मेरे हृदय में गहरा आघात हुआ। उड़ीसा में रहने वाली महाशूद्र जाति के लोगों ने मुझे बताया कि इस प्रकार हमें कितना सताया गया है। हमें इन बातों की प्रतिक्रियाओं से सावधान रहना चाहिए। वास्तव में है कि इतिहास एक पक्ष के लोगों ने अर्थात ब्राह्मणों ने लिखा है। लोग आज भी अज्ञानतावश उन्हीं घटनाओं के आधार पर कविता करते या लेख लिखते हैं। हमें यह न सोचना चाहिए कि ये कथाएं दूसरों द्वारा बनाई गई है। जब मैं गंभीरतापूर्वक विचार करता हूं तब मेरा क्रोध बढ़ जाता है कि ब्राह्मणों ने किस प्रकार दूसरे लोगों को अपने बराबर होने देने में रोक लगा दी है।